तो अब हम चड़ाई शुरू करने वाले हैं यहां से हमें पैदल यात्रा करनी है सफर गाड़ी हमने यहां खड़ी कर दिया है बाई भी आ रहे हैं गाड़ी चेक कर लो लोक कर लो जो करना कर लो अब वीडियो शूट हो रही है जाल ओजे चला जाइख अचैने वाले है जाल पड़े हैं चड़ने लगपड़े हैं हम स्टार्टिंग हमने कर दिया है हम आपको आगे एंटरटेन करते रहेंगे यह देखिए यह भी मंदिर बीचे मेरे बीचे और हम चले हैं जाइस यह देखा नीचे सड़क है देखना राम से गाड़ियां रस्ता बड़ा खराब है हम चड़ रहे हैं हुँ भाई नहीं आए हमारे साथ जो आए थे हैं चड़ाई वाई था करें हम तो अगरे जंगे तीनों फॉजी चड़ रहे हैं जोजी को टेफदार के लाव को और पेट दिख रहे हैं किने मोटे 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 पेड़ हैं देवदार के इनकी लकडी बहुत मजभूत होती हैं इन पेड़ों की अबर भी याएंगे दो तीन बंदों इस देवदार की लकडी का बड़ा काम आता है जितने भी घरियां बनते हैं देवदार लकडी की आती है और इनके खुश्बू भी बहुत अच्छी आती है और और मेहंगी भी होती है कॉस्टली होती है असानी से लकडी मिलती नहीं है यहीं मिलती है अब देखिए इसके तुफा खतना गूफा रस्ता ट्रेक चल रहा हमारा आइस हमें ओपर जाना है बरफ की तरफ कम से कम चार से चे साथ किलोमेटर है और रास्ता हमारे 6-7 किलोमेटर हें कि हमने अपना तेल पानी पूरा भर लिए बैग में पानी फल फ्रूट तरभूज जिसका सबसे ज़्याद बजन है और या आप आपके पिक्निक मना सकते हैं जो आपके दिल में करें और आप करें सकते हैं कोई पार्किंग की कोई दिकत नहीं कोई पार्किंग का चार्ज नहीं है फ्योफ कोस्ट यू स्टेय और कार देर नो प्रोब्लम वाओ गाइस बहुत ही अच्छे फ्यूज आ रहे हैं इसलिए में स्पेशल तंजानिया से यहां आया हूं देखें लंभी शाखा है द देदार के और नीचे से शुरू होगे देखो वाओ देखो किसे कंस्ट्रक्शन चालोगी है किसी ने ठीक है अब गाइस हम आगे आपको दिखाते रहेंगे